नमश्कार बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है गर्मियों में तर्बूच खाना किसे पसंद नहीं होता बच्चों से लेकर बुजूर्ग तक हर किसी को ये रसीला फल बहुत भाता है तर्बूच सिर्फ स्वादिस्ठ ही नहीं बलकि काफी हेल्दी भी होता है और इसके बहुत सारे फायदे होते हैं लेकिन तर्बूच खाने वाले लोगों को कुछ बातों का ध्यान जरूर रखना चाहिए तर्बूच खाने के बाद आप क्या खा रहे हैं इन बातों का भी ध्यान रखना बहुत जरूरी है क्योंकि कुछ चीजें आपकी हेल्थ को नुकसान पहुचा सकती है चलिए आपको बताते हैं तर्बूज खाने के बाद किन चीजों को नहीं खाना चाहिए तर्बूज के बाद ना ले डेरी प्रोड़क्ट कुछ लोगों को तर्बूज और दूद की स्मूधी बहुत पसंद होती है लेकिन एक्सपर्ट्स इन दोनों चीजों को एक साथ खाने से मना करते हैं दूद एक लेक्सेटिव होता है और वाटरमेलन डेरेटिक होता है इसलिए इन दोनों का एक साथ पेट में होना गैस और पेट फूलने जैसी समस्या पैदा कर सकता है तर्बूज के बाद नमक का सेवन अगर आपको भी तर्बूज पर नमक लगा कर खाने की आदत है तो इसे छोड़ दे ऐसा इसलिए क्योंकि नमक से तर्बूज के पोशक तत्व शरीर में अफशोशित नहीं हो पाते तर्बूज खाने के बाद अनाज की चीजे ना खाएं तर्बूज खाने वाले लोगों को इस बात का ध्यान भी रखना चाहिए कि वो इसके बाद कोई भी अनाज की चीज ना खाएं ऐसा करने से उनकी आद खराब हो सकती है और साथी शरीर में धीरे धीरे विशकता पदार्थ बनने लग जाते हैं तर्बूज खाया है तो तला हुआ ना खाएं वैसे तो बाहर का तला हुआ खाना सेहत के लिए किसी माइने से हेल्दी नहीं होता लेकिन तर्बूज खाने के ठीक बात इसका सेवन करने से हिर्दे और रक्त वाहिकाओं संबंदी समस्याएं होने का खत्रा बढ़ जाता है तर्बूज के बाद ना खाएं अंडे अब ये तर्बूजा खाते हैं तो इन चीजों का सेवन ना करें फिलाल हमारे इस वीडियो में इतना ही वीडियो को लाइक शेट और साथी हमारे चैनल बोल्ड स्काई को सब्सक्राइब करना ना भूले